नमश्कार दोस्तों स्वागत है मेरी यूटूब चैनल में आज मैं आपको जीफी 200MG टैबलेट के बारे में जानकारी देने वाली हूँ हम इसमें बात करेंगे कि जो जीफी 200MG टैबलेट है ये क्या वर्क करती है, क्या इसके यूजर्स है, इसके डोस्त क्या है, इसके साइट फेट्स क्या है और इसकी कुछ इंडिकेशन्स क्या है सबसे पहले हम बात कर लेते हैं GFE 200MG टैबरट में क्या composition है GFE 200MG टैबरट में composition है Sifixin 200MG जो की FDC Limited Company द्वारा manufacturing किया गया है इसकी price की बात करें तो इसका price है 107 उपीस ये 10 टैबरट की packing में आता है अब हम जान लेते हैं कि Sifixin 200MG टैबरट कैसे करती है Sifixin 200MG टैबरट एक Phelosporin Antibiotic है जो की bacterial infection को थी करने के लिए यूज किया जाता है Sifixin Antibiotic किल कर देता है बक्टीरिय को जहांजी grow करता है means bacterial protecting covering जिसको की cell wall भी कहते हैं इसको नस्ट कर देता है जो की बक्टीरिय के जिंदा रहने के लिए बहुत ही जरूरी होती है आईए अब हम इसके कुछ benefits के बारे में बात कर लेते हैं Sphixin 200MG टैबरट वर्क करता है किल करने में बक्टीरिय को जो की infection का कारण होता है जिए बहुत ही effective antibiotic है जो की बक्टीरिय इंफेक्शन को treat करने के लिए यूज किया जाता है जैसे की आपको lungs की infection हो गई है जैसे की pneumonia जा फिर bronchitis जा फिर आपको urinary tract infection मल मूतर की infection हो गई है इसके बिना आपको आपको कान की जा फिर गले की infection जो की बक्टीरिय के कारण हो गई है उसके लिए भी यूज किया जाता है इसके बिना ये fever में टाइफ़र फीवर में जा फिर मिलेरिय में भी यूज किया जाता है और ये sexually transmitted disease जैसे की आपको गुप्त अंगों की कोई भी infection हो गई है उसके लिए भी यूज किया जाता है अब हम इसकी dose की बात कर लेते हैं स्फिक्जिन 200 mg टैबलट की dose आपकी medical condition पर depend करती है इसको दिन में एक बार जा दिन में दो बार सुबे शाम खाने के साथ जा फिर खाने का बगैर भी ले सकते हैं स्फिक्जिन टैबलट को कभी भी आपने चुबा कर जा फिर क्रश करकर नहीं लेना है बच्चों को स्फिक्जिन की dose उनके weight और age पर depend करती है बच्चों के लिए auror suspension भी आते हैं आप उन्हें वो भी दे सकते हैं अब हम इसके कुछ side facts के बारे में बात कर लेते हैं स्फिक्जिन 200 mg टैबलट के जो side facts होते हैं वो ज्यादा गंबी रूट में नहीं आते इसकी side facts हैं nausea, ultyana, pete में दर्द होना, खाना हजमना होना, गैस होना, diarrhea हो जाना जे जो side facts हैं जे कुछ time के बाद अपने आप ही ठीक हो जाती हैं लेकिन अगर आपको लगी कि जे लक्षन और भी ज़्यादा बढ़ रहे हैं तो अपने nearly doctor के साथ contact जुरूर करें जे जो spixin tablet होती हैं जे बहुत ही जल्री असर करना शुरू कर देती हैं लेकिन आपने इसको बन नहीं करना है जब तब कि इसका पूरा course पूरा नहीं हो जाता है अगर आप कुछ दिनों के बाद ही spixin tablet को बन कर देती हुएं तो बक्टीरिय की जो growth है वो दुवारा से regrow होना शुरू कर देती हैं आईए last में हम इसकी कुछ indication के बारे में जान लेते हैं कि जे किन conditions में आप patient को दे सकते हैं spixin 200 tablet को pregnancy, breastfeeding, during drive जा फिर आप alcohol का सीवन कर रहे हैं तो उसमें भी आप इसको दे सकते हैं लेकिन अगर आपको liver और kidney की पोई भी disease है तो उसमें इस tablet का प्रियोग नहीं करना है आशा करती हूँ कि आपको मेरी दीगे जानकारी अच्छी लगी होगी अगर दीगे जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को like कर देना, share कर देना और चैनल को subscribe कर देना अगर आपको किसी और medicine के बारी में जानकारी चाहिए तो वो मुझे अपने comment section में जरूर लिख कर बताना धन्यवाद